मैं जो हमारे समाज सुधारक हुए हैं उनको नमन करता हूँ। मैं कुलस्ते साहब से पहले इसलिए बोलना चाहता था क्योंकि उनका जो रिजर्वेशन प्रमोशन है उसके एस्पेक्ट पे सबसे ज़्यादा मैं कंट्रीब्यूशन मानता हूँ। रोहतास भानगढ़ का केस अगर कुलस्ते साहब उसमें इंटरवीन नहीं करते तो उसको 5 जजों से हम जीते थे, उसके बावजूद भी वो इम्प्लीमेंट नहीं होता। अब मैं जनरल जो चीज़ें हैं उनके बारे में चर्चा करूंगा। हमारा जो आंदोलन है, हमारी जो चर्चा है वो SC ST prevention of atrocity act के बारे में है। SC ST prevention of atrocity act में सेक्शन 18 जो है वो कहता है कि एंटीसिपेटरी बेल नहीं होगी और कोर्ट का प्रेरोगेटिव है कि उसका जुडिशियल रिव्यू हो सकता है कि एंटीसिपेटरी बेल होगी या नहीं होगी, कोर्ट एक बार इसको टेस्ट कर सकता है। लेकिन कोर्ट ने 1995 में एक मध्य प्रदेश के केस में state of Madhya Pradesh versus Ramkishan Bhalotia, उसमें इसको एग्जामिन किया और एग्जामिन करके ये पाया कि एंटीसिपेटरी बेल अगर का प्रोविजन नहीं है तो भी वो अमेंडमेंट, वो जो एक्ट है वो वैलिड है। कोर्ट को दोबारा उसकी वैलिडिटी टेस्ट करने का कोई राइट नहीं है। जो भी कोर्ट को राइट है वो जुडिशियल रिव्यू का राइट है, लेकिन ऐसे केसेज में जैसे मान लो किसी इंडिविजुअल केस में कोर्ट समझती है कि कोई गलत कंप्लेंट है तो उसमें उसको डाइल्यूट करके जो है उसमें रिलीफ दिया जाता है। और generally SC ST atrocity act में ज़्यादातर केसेज में एंटीसिपेटरी बेल होती है, क्योंकि ये प्रोविज़न होने के बावजूद सभी हाई कोर्ट जो है उसमें एंटीसिपेटरी बेल देते हैं। लेकिन हमारी समस्या क्या है कि हमारे जो लोग इसके लिटिगेशन करते हैं, जो उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, उनको ज़्यादा नॉलेज भी नहीं होती, उनकी फाइनेंशियल बैकग्राउंड भी अच्छी नहीं होती और उनको किसी भी लेवल पे अगर थोड़ा सा कोर्ट में किसी में रिलीफ मिल जाता है, मान लो नोटिस हो गया कोर्ट में, तो वो तुरंत उनसे समझौता कर जाता है। ऐसे हमने कम से कम 10 केस किए हैं जिसमें SC ST prevention of atrocity act में हाई कोर्ट ने बेल ग्रांट कर दी, हमने यहाँ SLP file की, SLP में नोटिस होगा, फिर वो उनके साथ समझौता कर लेते हैं तो वो केस विड्रा हो जाता है। तो ये एक ऐसा केस था जो जनरल कैटेगरी के आदमी ने केस डाला, जिसकी वजह से ये केस जो है इसकी पूरी एडजुडिकेशन हुई।
मैं ऐसा मानता हूं कि Legal सिस्टम के हिसाब से कोर्ट को उसका दोबारा जुडिशल रिव्यू करने का कोई पावर नहीं है, और अगर दोबारा जुडिशल रिव्यू करने का पावर नहीं है और जजेज अगर अपना Legal सिस्टम में जो उनका कंट्रोल है उसको, उस पावर को एक्सीड करते हैं, तो पार्लियामेंट की पावर है कि उनके खिलाफ भी एक्शन होना चाहिए। जब तक आप उस तरह का एक्शन नहीं करेंगे तब तक ये SC ST prevention of atrocity act जो है इसको सुरक्षित नहीं बनाया जा सकता। हमारे बहुत सारे साथी कह रहे हैं कि भाई इसमें रिव्यू डालना चाहिए। जब पूरे देश में आंदोलन हो गया तो रिव्यू किस बात के लिए डालना चाहिए? कोर्ट को सुओ मोटो अपना ऑर्डर रिकॉल करना चाहिए, जो कोर्ट इस केस में नहीं हर केस में रिकॉल करता है। ऐसे बहुत केसेस हैं। हमारे कुछ साथी हैं जो इस चक्कर में रहते हैं कि भाई बहुत सारे केस होने चाहिए उनके पास। मैं इस पक्ष में नहीं हूँ, क्योंकि ये जो पूरा सिस्टम है, पूरा सिस्टम में हम केवल वहाँ एग्जिस्ट करते हैं, हमारा कोई कंट्रोल नहीं है। अगर हमारा वहाँ कंट्रोल नहीं है तो लिटिगेशन से उस तरह से हमें राइट नहीं मिल सकते। अब इसका दूसरा पहलू भी है, हमारे जो एम्प्लॉइज हैं वो कई बार उनकी जो कंप्लेंट है वो सच्ची भी नहीं होती, ऐसे भी एग्जाम्पल्स हैं। और कई बार क्या होता है कि उनकी जो कंप्लेंट है वो सच्ची होती है पर उनका कोई एविडेंस नहीं होता। दूसरा कोई सपोर्टर होना चाहिए जो वो गवाही देगा तब वो प्रूव होगा, क्योंकि जब तक आप हर केस में इसको प्रूव नहीं कर सकते। जैसे अगर कोर्ट की ये मानसिकता है कि उसमें कन्विक्शन रेट कम है तो ये भी लीगली गलत है, क्योंकि कन्विक्शन रेट तो बहुत केसेज में कम होता है। हर केस को आप, हर कानून को आप स्क्रैप तो नहीं कर देंगे। तो ये जो पूरा प्रोसेस है इसको इस अंदाज में हमें अंडरस्टैंड करना चाहिए कि कोर्ट की उसमें कोई जुरिस्डिक्शन नहीं थी कि उसको वो दोबारा से जुडिशल रिव्यू कर सके। अगर उसको जुरिस्डिक्शन नहीं थी तो उसको अपना ऑर्डर रिकॉल करना चाहिए। हालांकि अभी कल की जैसे प्रोसीडिंग हुई तब भी ऐसा लगता है कि वो जजेस जो है अभी भी ऐसा प्रिटेंड कर रहे हैं कि उनकी जुरिस्डिक्शन थी। जहां तक आर्टिकल 21 का सवाल है, आर्टिकल 17 जो अबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी और प्रैक्टिस ऑफ अनटचेबिलिटी प्रोहिबिशन का जो प्रोविजन है वो भी पार्ट 3 का पार्ट है। अगर आप जैसे रिजर्वेशन प्रमोशन का इशू है, रिजर्वेशन प्रमोशन में आपने इक्वलिटी, एब्सोल्यूट इक्वलिटी कर दी। अगर एब्सोल्यूट इक्वलिटी होगी तो हमारा आदमी तो कहीं स्टैंड ही नहीं करेगा, क्योंकि वो जो अनटचेबिलिटी फेस जो करता है, अनटचेबिलिटी की जो डिस्क्रिमिनेशन जिस तरह की फेस करता है, उसको वो तब तक नहीं फाइट आउट कर सकता जब तक उसकी डिग्निटी वो बचा के नहीं रख सकता। इसलिए जो आर्टिकल 17 है उसको भी कोर्ट को एग्जामिन करना चाहिए। जो दूसरे केसेज हैं उनमें भी हम इसको रखते हैं कि आर्टिकल 17 जो है ये एक स्पेशल प्रोविजन है, जो इक्वलिटी का जो राइट्स है उसको आपने अगर प्रोटेक्ट करना है तो 17 को नज़रअंदाज नहीं कर सकते। अगर 17 को नज़रअंदाज नहीं कर सकते तो आप इस तरह की जो इंटरप्रिटेशन कोर्ट में चल रही है, जैसे अभी बताया गया कि कॉन्स्टिट्यूशन में कोई अमेंडमेंट की का प्रस्ताव है। मैं ऐसा मानता हूं कि कॉन्स्टिट्यूशन में रिजर्वेशन प्रमोशन के लिए कोई अमेंडमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में अगर अमेंडमेंट होगा तो ये रिजर्वेशन प्रमोशन टोटली स्क्रैप हो जाएगा। आज का जो रिजर्वेशन प्रमोशन है, जो अमेंडमेंट्स हैं, इनकी वैलिडिटी ऑलरेडी टेस्ट हो चुकी है और ये कोर्ट की प्रॉब्लम है, उसकी इंटरप्रिटेशन की प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से आज ये प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि जो मंडल का डिसेंटिंग जजमेंट था, मंडल का डिसेंटिंग जजमेंट कहता है कि रिजर्वेशन डिस्क्रिशन है और रिजर्वेशन कोई कंपल्सन नहीं है। जो वो डिसेंटिंग जजमेंट था उसको अजीत सिंह 2 और नागराज में अप्लाई कर दिया। अगर डिसेंटिंग जजमेंट को आप अप्लाई कर सकते हैं, कोर्ट किसी भी प्रिंसिपल को कभी बदल सकता है, लेकिन उसको बदलने के लिए due process of law follow होना चाहिए। जो मंडल 9 जजों का था, 11 जज अगर इस ओपिनियन के हो जाते हैं कि रिजर्वेशन डिस्क्रिशन है तो उसको बदला जा सकता है। हमने बहुत लंबे टाइम से संघर्ष करके अभी उसको रेफर करवाया। अब वो रेफर होने के बाद अब ये एक क्रीमी लेयर की और पिटीशन आ गई है। तो क्योंकि हमारे लोग जो है वो इकोनॉमिकली सोशली इतने साउंड नहीं है कि वो अपने पैरों पे खड़े हो सके, हमारे लोगों ने क्रीमी लेयर लगाने के लिए पिटीशन डाली। आज जो नागराज के बाद जो प्रॉब्लम है वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, डाटा कहीं पे भी ज़्यादा नहीं है। शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब का रिप्रेजेंटेशन किसी भी सर्विस में जो रिक्वायर परसेंटेज है उससे ज़्यादा नहीं है, लेकिन वो जो क्रीमी लेयर लगाना चाहते हैं वो क्रीमी लेयर का जो प्रिंसिपल है उसकी वजह से वो डाटा का जो सिस्टम है वो अप्लाई नहीं किया जा रहा। जैसे bihar का केस हम कर रहे हैं, bihar में 5% रिप्रेजेंटेशन है, 18% शेड्यूल कास्ट का होना चाहिए, 1% शेड्यूल ट्राइब का होना चाहिए। तो 19% की जगह वहाँ 5% है। रिपोर्ट है जो उनकी स्टेट गवर्नमेंट की रिपोर्ट है, उसके बावजूद सिंगल जज ने उसको नहीं एक्सेप्ट किया, डिवीजन बेंच ने नहीं किया, अभी वो सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। तो ये जो पूरा सिस्टम है, जब तक पार्लियामेंट कोई जजेस के ऊपर कंट्रोल का कोई सिस्टम डेवलप नहीं करेगी तब तक मुझे नहीं लगता कि कोई अमेंडमेंट होने से या कोई लेजिस्लेशन में चेंज आने से आपके राइट प्रोटेक्ट होंगे। क्योंकि अगर Legal प्रिंसिपल्स को वो मानेंगे तब तो वो डिसीजन ऐसा कर नहीं सकते, वो Legal प्रिंसिपल्स को नहीं मानते हैं, इस वजह से सारी प्रॉब्लम है। इसलिए पार्लियामेंट को उसको कंट्रोल करने के लिए जो पार्लियामेंट की ड्यूटी है वो परफॉर्म करना चाहिए, और इसमें बार बार अमेंडमेंट करने से समस्या का समाधान नहीं होगा, क्योंकि जो प्रोविज़न है वो स्पेसिफिक है। जैसे एट्रोसिटी एक्ट है उसमें भी स्पेसिफिक है, आपका जो रिजर्वेशन प्रमोशन है उसमें 4 अमेंडमेंट हुए, चारों की वैलिडिटी टेस्ट होगी, कह दिया वैलिड है, उसके बाद भी हर जगह वो एडवर्स ऑर्डर्स इशू कर रहे हैं। अगर वो एडवर्स ऑर्डर्स इशू कर रहे हैं तो उसको कंट्रोल करने का, क्योंकि जो पार्लियामेंट है उसका जो काम है वो जजेस को कंट्रोल करने का, वो उसको कंट्रोल नहीं कर रहे, जिसकी वजह से जो उनके मन में आता है वो डिसाइड करते हैं, जो किसी Legal प्रिंसिपल पे बेस्ड नहीं होता है। इस वजह से मुझे लगता है कि हमारा जो सिस्टम है उसमें भी हमें सुधार करना पड़ेगा। और मेरी ये इच्छा है कि ऐसा कोई अमेंडमेंट नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर अमेंडमेंट होगा तो ये अल्ट्रा होगा। अगर जो नागराज का केस हुआ, नागराज के केस में सौभाग्य से या दुर्भाग्य से उस पीरियड में मेरे पास एमपीज का एक्सपल्सन का केस आ गया और एमपीज के एक्सपल्सन के केस की जो ड्राफ्टिंग थी राजाराम पाल के केस की, उसकी वजह से सबरवाल साहब थोड़े से संतुष्ट हुए कि भाई कोई प्रिंसिपल डेवलप किया, जिसकी वजह से इसकी वैलिडिटी टेस्ट हुई। अदरवाइज तो उसमें डिसाइड हो गया था, एक जज उसके मेंबर थे, उन्होंने बताया था कि हमने डिसाइड कर दिया था कि इनको अल्ट्रा वायरस डिक्लेयर करेंगे और मैं डिसेंटिंग जजमेंट लिखूंगा। तो ये जो पूरा प्रोसेस है इसको हमें समझना होगा। रिजर्वेशन प्रमोशन केवल हमारे देश में नहीं है, सब डेवलप्ड कंट्रीज में रिजर्वेशन प्रमोशन है, अमेरिका में भी रिजर्वेशन प्रमोशन है। तो रिजर्वेशन प्रमोशन कोई ऐसी अबनॉर्मल चीज नहीं है जो हमारे देश में पाई जाती है, पूरे वर्ल्ड में रिजर्वेशन प्रमोशन है। अगर रिजर्वेशन प्रमोशन नहीं होगी तो वीकर सेक्शन का जो आदमी है वो हायर पोजीशन में नहीं जा सकता। अगर उसको हायर पोजीशन में आपको एस्टेब्लिश करना है तो किसी फार्मूले से ही कर सकते हो, जो रिजर्वेशन प्रमोशन एकमात्र ऐसा फार्मूला है। अगर आप उसको केवल दिखाने के लिए अमेंडमेंट करेंगे तो उससे उसकी सेटिस्फेक्शन नहीं होगी, क्योंकि वो जो प्रोविज़न आप अमेंडमेंट करेंगे, आज के जो प्रोविज़न है उसमें कोई ऐसी अनकॉन्स्टिट्यूशनलिटी की कोई बात नहीं है, कोर्ट ने ऑलरेडी टेस्ट किया हुआ है। केवल जो चेंज होना है वो ये है कि मंडल का जो डिसेंटिंग जजमेंट है उसकी ओपिनियन को बदल के और मंडल का जो मेन जजमेंट है उसकी ओपिनियन को माना जाए। मंडल में बहुत सारे प्रिंसिपल कोर्ट ने डिसाइड किए, जो प्रिंसिपल हमारे खिलाफ थे उन सब पे अमेंडमेंट हो चुका है, जो हमारे फेवर में थे उसको वो लागू नहीं कर रहे, जिसकी वजह से आज ये दशा है। इन्हीं शब्दों के साथ मुझे लगता है मुझे बहुत लंबा नहीं बोलना चाहिए। जय भीम, जय भारत।